नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव Current Affairs Program में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो 1 से लेकर 31 अगस्त 2023 तक के बहुत महत्वपूर्ण जो current affairs हैं, प्री और मेंस दोनों के ही पॉइंट ऑफ व्यू से, उनको लेकर मैं आप सभी के सामने एक बार फिर से उपस्थित हो चुका हूं। कायदे सर ऐसा था कि अगस्त जो है इसके current affairs को मुझे दो वीडियोस में लाना था, 1 से लेकर 15 अगस्त तक और 16 से लेकर 31 अगस्त तक, बट किसी कारण से नहीं ला पाया था। इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं अगस्त का जो current affairs है उसको एक ही वीडियो में कॉम्प्रिहेंसिवली पूरा क्या कर दूं, फिनिश कर दूं, खत्म कर दूं। ठीक है, तो इस जो गलती मैंने इतनी बड़ी कर दी है उसके लिए मुझे, मैं आशा करता हूं कि आप लोग माफ कर देंगे। ठीक है, और नेक्स्ट टाइम से कोशिश करूंगा यार कि दो वीडियो जरूर लाऊं मैं। कभी-कभी ना व्यस्तता कुछ ऐसी हो जाती है कि नहीं ला पाता हूं, बट ऐसी इच्छा रहती है कि हमेशा मैं आप सभी के सामने वीडियोस को लेकर आऊं, बट नहीं हो पाता है कभी-कभी। तो उसकी चिंता कभी मत आप करना कि आपका कंप्लीट नहीं होगा current affairs, इसकी बिल्कुल भी चिंता मत करना। Current affairs बिल्कुल कंप्लीट होगा। एग्जाम के डेट तक मैं कैसे भी करके आपके current affairs को कंप्लीट कराऊंगा। मेरे ऊपर थोड़ा सा आप विश्वास रखोगे तो आप लोगों को बहुत बढ़िया मीठा फल मिलेगा। ठीक है, चलिए तो अपन बिना समय को वेस्ट करे क्या कर देते हैं, शुरू कर देते हैं। सबसे पहले देखिए खाली स्लाइड आ चुका है और खाली स्लाइड जो है यहां पर हम एक साहित्यकार को देखते हैं और साहित्यकार को देखने के लिए एक छोटा सा सेंटेंस उसको आप याद रख लेंगे तो साहित्यकार आज के हैं वो क्या हो जाएंगे, आपको याद हो जाएंगे। ठीक है, सेंटेंस है हृदय में सुहागन पुत्री। क्या है? हृदय में सुहागन पुत्री। तो पुत्रा और पुत्री दोनों की शादी हुआ और शादी होने के बाद हम लोग पुत्रा का हृदय देख रहे हैं, तो पुत्रा का जो हृदय है उसमें उसकी सुहागन पुत्री बसती है, ऐसा याद रख लेना। ठीक है, अब चलिए इस सेंटेंस से हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले साहित्यकार का नाम निकाल लेते हैं। तो साहित्यकार कौन है? तो है ठाकुर हृदय सिंह चौहान। समझ में आया? तो मैंने आपको क्या कहा, पुत्रा पुत्री की शादी हुआ और पुत्रा का जो हृदय है उसमें उसकी सुहागन पुत्री अब बसती है। तो हृदय से याद रखना साहित्यकार है ठाकुर हृदय सिंह चौहान। अच्छा, रचनाओं की बात करें तो मे से याद रखना है मेरहा। पहली रचना क्या है? मेरहा।
अगली सुहागन से रचना है सोहागा। अगली रचना क्या है? सुहागन से सोहागा। और पुत्री, तो पुत्री से तीसरी रचना है पुत्री। तो ध्यान रखना मैंने क्या कहा, हृदय में सुहागन पुत्री, तो हृदय से ठाकुर हृदय सिंह चौहान साहित्यकार हैं। में से ध्यान रखना मेरहा उनकी पहली रचना, दूसरी सुहागन से सुहागा याद रखना, और पुत्री तीसरी रचना है उनकी। अच्छा, अब एक कंट्रोवर्शियल बात बता रहा हूं, ध्यान में रखना। हाँ, इनकी एक और रचना लिखी जाती है फुटहा करम, और ये असल में क्या है, तो एक उपन्यास है। समझ में आया? तो अगली जो रचना है वो क्या है, फुटहा करम। ध्यान आपको यह रखना है कि कई जा, कई जगह जो है आप फुटहा करम को किसमें पढ़ लेंगे पता है, तो आप ना इसे केयूर भूषण की रचनाओं में भी पढ़ लेंगे। तो फुटहा करम असल में जब डॉक्टर विनय कुमार पाठक की बुक आई तो उस बुक में उन्होंने फुटहा करम को कैटेगोरिकली मेंशन किया है, किस में, तो ठाकुर हृदय सिंह चौहान की किसमें, रचना में। समझ में आया? तो ध्यान रखना फुटहा करम किनकी रचना, ठाकुर हृदय सिंह चौहान की रचना, as per doctor Vinay Kumar Pathak book. तो हम इन चारों रचनाओं को याद रखेंगे, मेरहा, सुहागा, पुत्री, फुटहा करम। अच्छा, अब क्या करते हैं भाई, तो पिछला जो वीडियो था उसमें जो क्वेश्चंस हमने देखे थे उन क्वेश्चंस को या उन क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं, उनके आंसर्स को अपन देख लेते हैं। तो काली मिर्च पहला क्वेश्चन था, काली मिर्च की खेती किस संस्था द्वारा की जा रही है? तो आपको ध्यान होगा मैंने आपको बताया था एक गांव का नाम जिसका नाम था चलका, और ये जो गांव था ये एक्चुअली कोंडागांव डिस्ट्रिक्ट के कोंडागांव ब्लॉक में था, और यहां पर Maa Danteshwari herbal farm and research centre के द्वारा क्या किया जा रहा, तो काली मिर्च की खेती की जा रही। समझ में आया आपको? तो ये पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन, प्रदेश के किन दो जिलों को भूमि प्रबंधन और प्रशासन के लिए भूमि सम्मान प्लैटिनम सर्टिफिकेट से सम्मानित किया जाएगा, लिखा है, अब तो हो चुका है तो किया गया भी कह सकते हो। तो ध्यान रखना, भूमि प्रबंधन का कार्य 100% पूर्ण होने के लिए छत्तीसगढ़ राज्य के सरगुजा और बेमेतरा को यह सम्मान दिया गया। कौन सा कार्य? भूमि प्रबंधन, लैंड मैनेजमेंट का काम 100% कंप्लीट पूर्ण होने के लिए सरगुजा और बेमेतरा को यह जो भूमि सम्मान प्लैटिनम सर्टिफिकेट है इससे क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन ध्यान रखना, नीति आयोग की डेल्टा रैंकिंग में किस जिले को और कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो आपको ध्यान रखना है कि कृषि और जल संसाधन, इस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए राजनांदगांव को थर्ड रैंक मिला था। राजनांदगांव को क्या मिला था? Third rank. कृषि बोले तो एग्रीकल्चर, जल संसाधन बोले तो क्या? वाटर रिसोर्सेस। समझ में आया कि नहीं आया? तो इस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने के लिए, एक्सेलेंट वर्क करने के लिए राजनांदगांव को थर्ड रैंक मिला था। क्लियर है? तो ये तीन क्वेश्चंस हो गए जिसको अपन ने क्या किया था तो पिछले वीडियो के एंड में देख लिया था। और इसके बाद फाइनली अपन आ जाते हैं अगस्त मंथ के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर। तो सबसे पहला ही है सघन मिशन इंद्रधनुष अभियान 5.0। इसको इंग्लिश में कहा गया है I M I 5.0 intensified mission Indradhanush 5.0। समझ में आया क्या कहा गया है? इंटेंसिफाइड, फिर वही मिशन इंद्रधनुष 5.0। अब ये क्या है तो ध्यान रखना, मिशन इंद्रधनुष एमआई जो है सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत एक विशेष टाइप का कैचअप अभियान है। कैसा अभियान है? कैचअप, मतलब जो उस समय अपूर्ण था इसके माध्यम से अब क्या किया जाएगा, इसे पूर्ण किया जाएगा। What was incomplete shall be completed by the help of MI now. समझ में आया? तो ये कैचअप अभियान है जिससे क्या किया जाएगा, तो ऐसे क्षेत्र जहां पर इम्यूनाइजेशन या टीकाकरण का कवरेज कम है, ऐसे बच्चे हैं, महिलाएं हैं जो कि नियमित टीकाकरण जो था, जो वैक्सीनेशन चल रहा था, उससे वो लोग छूट गए हैं, उनको टीकाकरण करने के लिए इस अभियान को चलाया जाता है। तो मैंने क्या बताया कि सार्वभौमिक टीकाकरण कार्यक्रम यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के अंतर्गत आता है मिशन इंद्रधनुष। कैसा अभियान है भाई? तो ये है एक कैचअप अभियान। कैसा अभियान है? कैचअप अभियान। अब क्या कैचअप करना है? तो ऐसे बच्चे या ऐसी गर्भवती महिलाएं जो कि रूटीन इम्यूनाइजेशन जब हो रहा था, जो कि नॉर्मल जो टीकाकरण हो रहा था, नियमित टीकाकरण हो रहा था, उस समय क्या नहीं हो पाया था, इनका टीकाकरण नहीं हो पाया था, ये लोग छूट गए थे, इनको क्या किया जाएगा, एमआई के माध्यम से टीकाकरण किया जाएगा। ठीक है, तो पांच साल तक बच्चे जो छूटे हुए हैं और गर्भवती माताओं के टीकाकरण के लिए इस साल भी एमआई का पांचवा संस्करण 5.0 जो है वो चालू किया गया है और इसे भारत में तीन चरणों में पूर्ण किया जाएगा। It will be completed in three phases. पहला जो फेज है वो क्या है, सात से बारह अगस्त तक चलेगा ये। दूसरा जो फेज है ग्यारह से सोलह सितंबर तक चलेगा और तीसरा जो फेज है वो रहेगा नौ से चौदह अक्टूबर। तो ध्यान रखना, एमआई है क्या, और उसके बाद इस साल कितने फेज हैं। तो तीन फेज हैं, सात से बारह अगस्त पहला फेज, सेकंड है ग्यारह से सोलह सितंबर और तीसरा है नौ से चौदह अक्टूबर। ध्यान रखना, ये जो छूटे हुए बच्चों की मैं बात कर रहा हूं ना, एक्चुअली इस बार का टारगेट ये है, जो 5.0 संस्करण है इसमें अप्रोक्सीमेटली कितने बच्चे हैं जिनको हमको क्या करना है, टीकाकरण करना है। तो बच्चों की संख्या है 20965। तो ध्यान रखना, लगभग रूटीन टीकाकरण जब हो रहा था तो 20,965 बच्चे छूट गए थे। इनका टीकाकरण करना ये एक टारगेट है किसमें, आईएमआई 5.0 में। तो रूटीन टीकाकरण से 20,965 बच्चे छूट गए हैं, इनको कवर कर लिया जाएगा। ध्यान रखना एक और चीज, ये जो चौथा संस्करण था इसका आईएमआई 4.0, इसमें छत्तीसगढ़ में कितने बच्चों का टीकाकरण किया गया था, तो 11947, 11,947 बच्चों का टीकाकरण किया गया था। तो मैंने क्या बताया, डेफिनेशन, तीन फेज, फिर मैंने बताया कि पांचवें में टारगेट है 20,965 बच्चे जो रूटीन टीकाकरण में छूट गए थे, क्या करना है, उनका टीकाकरण करना है। और 4.0 में कितनों का किया गया था, तो 11,947 बच्चों का किया गया था। इस बार का टारगेट ये है कि टीकाकरण करके ये दो बीमारी जो है, एक है मीजल्स और दूसरी रूबेला, इन दोनों बीमारियों से हमें बच्चों को मुक्त करना है। तो क्या टारगेट है इस बार, मीजल्स रूबेला, इससे बच्चों को क्या करना है, मुक्त कर देना है, क्या करके, टीकाकरण करके। तो ये पूरे के पूरे टॉपिक का क्या हो गया, एनालिसिस हो गया। I hope आप लोगों को प्रॉपर्ली समझ में आया होगा। अब अगर क्वेश्चंस की बात करूं तो सबसे पहले तो देखो, मेंस में अगर बात करें ना, तो आप 30 या 60 वर्ड्स में सीधा मिशन इंद्रधनुष को रेडी कर लेना। समझ में आ गया आपको? तो पेपर नंबर पांच जो है ना, उसमें ये क्वेश्चन आपको दिख जाएगा 30 या 60 वर्ड्स में कि मिशन इंद्रधनुष क्या है, व्हाट इज मिशन इंद्रधनुष। एक चीज, अगर स्वास्थ्य से संबंधित कोई ऐसे आ रहा है तो उसको भी आप क्या कर सकते हैं, तो इस फैक्ट को या इस मिशन इंद्रधनुष को उस ऐसे में लिख सकते हैं। ठीक है, तो आपको अच्छे खासे नंबर मिलेंगे। ठीक है भाई, अब ध्यान रखना कि अगर आप 30 वर्ड्स या 60 वर्ड्स में मिशन इंद्रधनुष के बारे में लिख रहे हो, खासकर 60 वर्ड्स की बात कर रहा हूं, तो इसको ना करंट के साथ जोड़ना और लिखना कि पांचवा संस्करण जो है 5.0 ये एक्चुअली तीन फेजेस में हो रहा है।
और मेजर टारगेट मीजल्स रूबेला, इसको हटाना बच्चों में से, और एटलीस्ट बता देना इस बार छत्तीसगढ़ में बच्चों की संख्या जो टारगेट होंगे 20965। 60 वर्ड्स में एटलीस्ट इतना लिखना, 30 वर्ड्स में डेफिनेशन लिख दोगे, टारगेट लिख दोगे, तीन फेज डेट नहीं लिखोगे तो भी चल जाएगा। क्लियर है? अच्छा, अगर बात करोगे एमसीक्यूज की, तो एमसीक्यूज के लिए आपको ना विशेष रूप से ध्यान रखना होगा कि आपको पूछ देगा कि इस साल एमआई कितने चरणों में हुआ है, तो तीन एमआई या आईएमआई, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको पूछ देगा निम्न में से कौन-कौन से डेट के तीन चरण थे। समझ में आया कि नहीं आया? अब बहुत ज्यादा डिटेल करना होगा तो पूछ देगा कि कितने बच्चों का टारगेट था, 20965 इतने बच्चों का क्या था, टारगेट था। क्लियर है? मीजल्स रुबेला को भी याद रखना, क्या पता एमसीक्यू में काम आ जाए। क्लियर है? तो ध्यान बहुत अच्छे से आप लोग रखना, ठीक है भाई। अब हम लोग अगले टॉपिक पर आ जाते हैं। अब अगला टॉपिक क्या है अपना, तो ज्ञानेश्वरी जी, पूरा नाम क्या है इनका, कुमारी ज्ञानेश्वरी यादव, ठीक है। ध्यान रखना ये असल में छत्तीसगढ़ की वेट लिफ्टर हैं और कौन से डिस्ट्रिक्ट से संबंधित हैं, तो ये भी ध्यान रखना, इनका संबंध छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले से है। समझ में आया? सामान्य तौर पर ये जो सेक्शन मैं बता रहा हूं ना, क्वेश्चन इतने में से ही आ जाएगा कि ज्ञानेश्वरी यादव का संबंध किस खेल से है, to which sport is she related, तो वेट लिफ्टिंग। कौन से डिस्ट्रिक्ट से है, तो राजनांदगांव। क्लियर है? अब बेसिकली हुआ यह था कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने घोषणा की थी कि इनको क्या करेंगे, तो एएसआई के पद पर नियुक्त कर देंगे। समझ में आया? अब एएसआई के पद पर ये क्या हो गई, नियुक्त हो गई, अपॉइंट हो गई। इसके लिए इन्होंने मुख्यमंत्री को क्या किया है, धन्यवाद दिया है। समझ में आया? बट प्रैक्टिकली मैं आपको कह दूं कि ध्यान आपको ये रखना है, क्वेश्चंस के पॉइंट ऑफ व्यू से यहां से एमसीक्यू ही बनेगा। पहला रहेगा कि कुमारी ज्ञानेश्वरी यादव किस खेल से संबंधित है, तो वेट लिफ्टिंग, कौन से डिस्ट्रिक्ट से है, तो राजनांदगांव। ठीक है, एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने मेडल जीता था और उसी के बाद घोषणा की गई थी कि इनको क्या करेंगे, एसआई के पद पर अपॉइंट कर देंगे, नियुक्त कर देंगे, जो कि पूर्ण हो गया, कंप्लीट हो गया। डन। तो यहां से इतना सा क्वेश्चन बनेगा, बहुत ज्यादा मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट ये नहीं है। ठीक है भाई, अब नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट जो टॉपिक है वो क्या है, मेरी माटी मेरा देश। ये जो अभियान है इसके साथ आजादी का अमृत महोत्सव जो है उसका क्या किया जाएगा, समापन किया जाएगा, क्लोजिंग किया जाएगा। अब आपको पता है हमारे देश में स्वतंत्रता की जो सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी है, वर्षगांठ है, उसको हम लोग लगभग दो वर्ष से मना रहे थे।
और अलग-अलग कार्यक्रमों को इसके अंतर्गत आयोजित कर रहे थे। अब इसी का जो समापन है, क्लोजिंग है, वो मेरी माटी मेरा देश अभियान के रूप में मनाया जाएगा। समझ में आया? तो इसका क्लोजिंग होगा किससे? मेरी माटी मेरा देश अभियान से। अब समझते जाइएगा ये प्रोग्राम एक्चुअली है क्या। तो इस प्रोग्राम के माध्यम से हम लोग वीरों का सम्मान करेंगे, ऐसे वीर जिन्होंने क्या किया तो अपने आज की परवाह नहीं की और हमारे भविष्य के लिए उन्होंने बलिदान दे दिया। तो अपने वर्तमान की उन्होंने चर, ये नहीं की, क्या बोलते हैं, परवाह नहीं की और हमारे भविष्य के लिए उन्होंने क्या कर दिया, प्राणों की आहुति दे दी। अब इन सभी वीरों के सम्मान में क्या किया जाएगा, तो हमारे प्रदेश के जितने भी ग्राम पंचायत हैं वहां से मिट्टी एकत्रित की जाएगी। समझ में आया? और मिट्टी को एकत्रित करके क्या किया जाएगा, तो दिल्ली में जो कर्तव्य पथ है वहां पर आजादी का अमृत महोत्सव स्मारक और एक अमृत वाटिका निर्मित करने के लिए उस मिट्टी का यूज किया जाएगा। और इस प्रकार से ऐसे वीर सपूत देश के जिन्होंने देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है, द अल्टीमेट सैक्रिफाइस किया है, उनको हम क्या कर सकेंगे, तो उनको हम लोग एक सम्मान दे सकेंगे। अब सम्मान तो नहीं दे सकेंगे यार, उन लोगों ने इतना बड़ा बलिदान दे दिया है कि हम लोग कुछ भी कर लें वो सब कुछ क्या है, बहुत छोटा है। आप सोचिए कोई व्यक्ति आपके लिए जो आपको जानता नहीं, आपके लिए जान दे दे और आप मतलब क्या ही कर लोगे, कितना भी आप सम्मान कर लो उस ऋण को कभी नहीं उतार पाओगे आप लोग। इस चीज को हमेशा ध्यान में रखना, हमेशा कृतज्ञ रहना कि ये जो आजादी हमें मिली है, हर सोल्जर जो हमारे लिए मरा है या उसने अपने प्राणों की आहुति दी है, मरा तो अच्छा शब्द नहीं है, प्राणों की आहुति दी है, बलिदान दिया है, चाहे वो वीर सैनिक हो या स्वतंत्रता सेनानी हो, उनका ऋण जो है हम लोग कभी नहीं उतार पाएंगे। और मैं बताऊं, मैं बिल्कुल अपने दिल से कह रहा हूं, मैं बोल भी रहा हूं ना तो बिल्कुल मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, समझ में आया? तो चलो ठीक है, इस टॉपिक को फिर से आप लोग को एक अलग एंगल से समझा देता हूं। बेसिकली क्या है, तो आजादी का अमृत महोत्सव, ये देखो, हाँ, आजादी का अमृत महोत्सव जो है मतलब स्वतंत्रता की जो 75वीं वर्षगांठ एनिवर्सरी थी, इसी के समापन के रूप में मेरा माटी मेरा देश ये प्रोग्राम चलेगा। क्या किया जा रहा है भाई, तो हमारे जितने भी पंचायत हैं हमारे प्रदेश के, वहां से मिट्टी एकत्रित की जाएगी, ले जाई जाएगी कहाँ, दिल्ली, और वहां पर कहाँ यूज की जाएगी, तो आजादी का अमृत महोत्सव स्मारक और अमृत वाटिका बनाने के लिए इसका यूज किया जाएगा। और इस प्रकार से हम लोग क्या कर सकेंगे, तो जिन्होंने देश के लिए सर्वोच्च बलिदान दिया है उनको सम्मानित कर सकेंगे। तो ये पूरा का पूरा टॉपिक हुआ। देखिए प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कहोगे ना तो एक क्वेश्चन बन जाएगा कि इसका समापन किस कार्यक्रम के माध्यम से हुआ है, तो मेरी माटी मेरा देश।
ठीक है, एक क्वेश्चन बन जाएगा। मेंस में कहोगे तो एक क्वेश्चन बनेगा। क्या आपको सीधा थर्टी वर्ड्स में बोलेगा कि भैया मेरी माटी मेरा देश कार्यक्रम को क्या करिए, समझाइए, एक्सप्लेन मेरी माटी मेरा देश प्रोग्राम। समझ में आया? तो थर्टी वर्ड्स का एक ही क्वेश्चन इसको याद रख लेना मेंस के लिए। प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से फैक्ट याद रख लेना कि समापन किससे हुआ है। डन। चलिए भाई यहां तक खत्म हो जाता है। अब आगे आ जाते हैं अपन। तो छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्य न्यायमूर्ति, या ऐसा कह लो छत्तीसगढ़ के first chief justice W A Shashank ji, इनका क्या हो गया, इम्फाल में निधन हो गया, डेथ हो गया। ठीक है, तो ध्यान आपको इस बात को रखना है। ठीक है भाई, तीन अगस्त का डेट था, वर्ष तो दो हज़ार तेईस, बट ऑब्वियस सी बात है इम्फाल में इनकी डेथ हो गई। छत्तीसगढ़ के फर्स्ट चीफ जस्टिस थे। चार दिसंबर दो हज़ार ये डेट था जब इन्होंने या इनकी नियुक्ति हुई थी, इन्होंने क्या, जब चार दिसंबर दो हज़ार वह डेट था जब इनकी नियुक्ति हुई थी, was appointed as the first chief justice of Bilaspur high court, या छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट कहोगे तो भी चलेगा। तो छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के फर्स्ट चीफ जस्टिस के रूप में फोर्थ ऑफ दिसंबर दो हज़ार की इनकी नियुक्ति हुई थी और तीन अगस्त दो हज़ार तेईस को इनकी डेथ हो गई। ध्यान रखना कि शशांक जी जो है ना, वो नागा जनजाति समुदाय के प्रथम न्यायाधीश और मुख्य न्यायाधीश होने का इनको गौरव प्राप्त है। समझ में आया? तो नागा एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्राइब है, आपको पता होगा। इस ट्राइब से फर्स्ट जस्टिस और चीफ जस्टिस थे। ठीक है, और वैसे भी आपको पता होगा मणिपुर की घटना चल रही है। ठीक है, कुकी, मैती और नागा तीनों के बीच में है। मेन तो कुकी और मैती लोगों के बीच में है, नागा भी है उसमें। तो क्या पता इतना उछला हुआ है नाम तो पूछ ही ले कि बताओ भाई नागा समुदाय के प्रथम चीफ जस्टिस कौन थे या नागा समुदाय से प्रथम चीफ जस्टिस कौन थे। तो आंसर क्या होना चाहिए? Honourable justice W A Shashank ji. ठीक है, तो एक एमसीक्यू के रूप में ये काम में आ सकता है। अब फाइनली आ जाते हैं, फाइनली क्या बहुत सारे बाकी हैं अभी, लेकिन नेक्स्ट पर आ जाते हैं। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने प्रदेश में पहली बार प्रदान किया है पर्यावास अधिकार मान्यता मान्यता पत्र। ठीक है, तो ये पर्यावास अधिकार मतलब हैबिटाट राइट्स, इसका एक मान्यता पत्र, रिकग्निशन लेटर जो है उसे प्रदान किया है। <coughs> सॉरी, थोड़ा तबीयत खराब है यार, खांसी आ जाता है बहुत बोलते बोलते, कोई बात नहीं, चलो शुरू करते हैं आगे। तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने क्या किया, विश्व आदिवासी दिवस जो कि कब था, नाइन्थ ऑफ अगस्त। तो छत्तीसगढ़ में एक विशेष रूप से पिछड़ी जनजाति समूह है जिसका नाम क्या है, कमार, और इसी जनजाति समूह को इन्होंने पर्यावास अधिकार मान्यता प्राप्त पत्र, हैबिटाट राइट्स रिकग्निशन लेटर जो है उसको वितरित किया, डिस्ट्रीब्यूट किया। ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ देश का दूसरा ऐसा राज्य है जहां इस प्रकार का मान्यता पत्र जो है वो विशेष पिछड़ी जनजाति समूह को दिया गया है।
आप लोग कमेंट करके मेरे को बताओगे फर्स्ट कौन है। छत्तीसगढ़ सेकंड है, ठीक है। अब ध्यान रखना, छत्तीसगढ़ सेकंड है, ठीक है, फर्स्ट कौन है आप बताओगे। और छत्तीसगढ़ में कमार जनजाति ऐसी पहली जनजाति है जिसको ऐसा मान्यता पत्र, रिकग्निशन लेटर जो है वो सरकार के द्वारा दिया जा रहा है। कॉमन सेंस की बात है, जब छत्तीसगढ़ में पहली बार दे रहे हो तो जिसको दिए हो वही पहला व्यक्ति होगा। समझ में आया? तो यूं तो छत्तीसगढ़ दूसरा है, यूं तो छत्तीसगढ़ भारत में दूसरा राज्य है, लेकिन छत्तीसगढ़ अपने आप में तो पहला छुआ ना कि हम लोग पहली बार दे रहे हैं भाई किसी को, तो पहली बार दे रहे हैं किसको, तो कमार को। यहां पर कंफ्यूज मत हो जाना। भारत में देखा जाए तो छत्तीसगढ़ क्या है, दूसरा राज्य है जिसने पर्यावास अधिकार का मान्यता पत्र दिया है। सही बात है बिल्कुल, लेकिन छत्तीसगढ़ में तो ऐसा पहली बार हुआ ना, और छत्तीसगढ़ में ऐसा पहली बार किसके साथ हुआ, कमार जनजाति के साथ। तो इस प्रकार कमार जनजाति पहली जनजाति बन जाती है जिनको पर्यावास अधिकार, हैबिटाट राइट्स का मान्यता पत्र जो है वो क्या किया गया, वितरित किया गया। ठीक है भाई, तो अपने निवास पर आयोजित कार्यालय में इन्होंने इस मान्यता पत्र को वितरित किया। कौन से डिस्ट्रिक्ट के, तो ध्यान रखना धमतरी डिस्ट्रिक्ट के ये लोग थे, और उसमें भी मगरलोड ब्लॉक के। कौन से ब्लॉक के, मगरलोड विकासखंड, धमतरी जिला मगरलोड विकासखंड, ठीक है। और उसमें भी जगह का नाम क्या था, मगरलोड पाली, ठीक है। और यहाँ के मुखिया को पर्यावास अधिकार मान्यता पत्र जो है, ठीक है, जो हैबिटाट राइट्स का रिकग्निशन लेटर है वो दिया गया। तो I hope इतना तो आप लोग समझ गए होंगे। अब ये विशेष पिछड़ी जनजाति क्या होती है भाई, तो विशेष रूप से पिछड़ी जनजाति ये ऐसी जनजातियां हैं जो कि आर्थिक रूप से बहुत कमजोर हैं, इनकी जनसंख्या की वृद्धि या तो जीरो है या नेगेटिव है। समझ में आया? शैक्षणिक रूप से ये लोग बहुत ज्यादा कमजोर हैं, मतलब एडुकेशन नहीं है, इकोनॉमिकली बहुत ज्यादा बैकवर्ड हैं। और कैसे हैं, तो या तो इनका जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है या जीरो है या नेगेटिव है, मतलब सीधा सीधा सा बात है, इनको संरक्षण की या कंजर्वेशन की जरूरत है। क्लियर है? और इसी के लिए इनको एक विशेष टाइप का स्टेटस जो है दिया गया है, विशेष पिछड़ी जनजाति का। इंग्लिश में इनको बोलते हैं पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राई, ये देखो लिखा नहीं रहा है, यहां लिख देता हूं, ट्राइबल ग्रुप, PVTG कहा जाता है इंग्लिश में। समझ में आया? विशेष पिछड़ी जनजाति को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, PVTG, particularly vulnerable tribal group. अब छत्तीसगढ़ में ऐसे कितनी विशेष पिछड़ी जनजाति है भाई, तो ध्यान रखना केंद्र या सेंटर के द्वारा घोषित और राज्य के द्वारा घोषित, इसको दो कैटेगरी में। तो केंद्र के द्वारा घोषित कौन कौन सी है, तो है अबूझ माड़िया, फिर है पहाड़ी कोरवा, उसके बाद ध्यान रखना कमार, फिर है बैगा और है बिरहोर। राज्य के द्वारा घोषित दो है, एक है पंडो और दूसरे भुंजिया। तो केंद्र के द्वारा घोषित अबूझ माड़िया, पहाड़ी कोरवा, कमार, बैगा, बिरहोर और राज्य स्टेट के द्वारा घोषित पंडो और भुंजिया। ये सात जनजातियां हैं जो कि पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, विशेष पिछड़ी जनजाति के अंतर्गत आती हैं। ठीक है, अगर इसको याद रखना चाहो केंद्र को तो मैं इसके लिए एक बहुत सिंप्लीफाइड टाइप का डायग्राम बना देता हूं, याद रखना। ये एक जन आदमी है, ये जो इसका कमर है ना, इसमें एक बैग लटका हुआ है, तो इसने क्या किया है, अपने कमर में बैग लटकाया है। ठीक है, अब ये अबूझ माड़ की जो पहाड़ी है उस ओर जा रहा है। समझ में आया? तो एक आदमी है, हाथ भी बना देता हूं बेचारे का, हाँ, तो एक आदमी है जिसके कमर में बैग है और वो अबूझ माड़ की पहाड़ी की ओर जा रहा है। तो कमर से याद रखना कमार, बैग से याद रखना बैगा, लिख भी देता हूं, चलो तुम लोग भी क्या याद रखोगे। कमर से याद रखना क्या, कमार, बैग से याद रखना क्या, बैगा, अबूझ माड़ से याद रखना अबूझ माड़िया, पहाड़ी से याद रखना पहाड़ी कोरवा और ओर से याद रखना बिरहोर। तो ये पांच जिसको सेंटर ने डिक्लेयर किया है और स्टेट ने, राज्य ने दो ठो किया है। कौन सा? एक ठो पंडो और एक ठो भुंजिया। भुंजिया भयंकर क्वेश्चन आता है प्री में, बार बार पूछता है लाल बंगला। तो लाल बंगला क्या है भैया? तो भुंजिया जनजाति में किचन सेपरेट होता है, लाल रंग से पोते रहते हैं, उसको पेंटेड रहता है, इसलिए उसको बोलते हैं लाल बंगला। बार बार क्वेश्चन आ चुका है। एनीवेज वापस आते हैं। तो ये तो हमने देख ली विशेष पिछड़ी जनजातियां। अब ये समझते हैं थोड़ा सा कि ये पर्यावास अधिकार का जो <clears throat> मतलब है वो क्या है। तो ध्यान रखना, वन अधिकार अधिनियम 2006 की धारा दो ज में इस पर्यावास अधिकार को डिफाइन किया गया है, परिभाषित किया गया है। समझ में आया? अब इसके अनुसार क्या है, तो सामान्यतः पर्यावास अधिकार पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, मतलब विशेष पिछड़ी जनजाति के पर्यावास क्षेत्र के अंतर्गत, अंतर्गत मतलब जहां रहते हैं उनका जो पर्यावास का क्षेत्र है, हैबिटाट है, उसमें उसी के अंतर्गत उनके पारंपरिक एवं रूढ़िगत, ट्रेडिशनल एवं ऑर्थोडॉक्स, सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक सोशल, कल्चरल और इकोनॉमिक और आजीविका से संबंधित परिस्थिति, पारिस्थितिकी तंत्र पर पारंपरिक रूप से निर्भरता, मतलब आजीविका लाइवलीहुड से रिलेटेड जो इनका इकोलॉजी के साथ क्या है, डिपेंडेंसी है, और जैव विविधता बायोडायवर्सिटी अथवा जो इनका पारंपरिक ज्ञान ट्रेडिशनल नॉलेज, इसका अधिकार मान्य करता है और इसका क्या देता है इनको, संरक्षण। और इसी के लिए समझ में आया, तो मैं वही बोला था पर्टिकुलरली वल्नरेबल ग्रुप जो है ना ट्राइब्स के, उनके संरक्षण या उनके कंजर्वेशन के लिए ही काम आएगा पर्यावास अधिकार मान्यता पत्र। समझ में आया? तो बेसिकली मेरे हिसाब से ये डेफिनेशन आप समझ जाओ तो अच्छा है, सेपरेटली कभी पूछेगा नहीं, जानकारी रहेगा तो अच्छा बात है। क्लियर है? अब ध्यान आपको क्या रखना है, तो ध्यान ये रखना है इसमें से क्वेश्चन, तो सामान्य तौर पे आपको इसमें से एमसीक्यूज बन सकते हैं और मेंस में जब आप ऐसे लिखोगे तो ऐसे में जनजाति विकास में आप इसे यूज कर सकते हो। तो जनजाति विकास में कि हम लोग हैबिटाट राइट्स का मान्यता पत्र दे रहे हैं, ये यूज हो जाएगा एक फैक्ट के तौर पर। और प्री में अगर पूछोगे तो पूछ देगा छत्तीसगढ़ जो है ये कौन से नंबर का राज्य है ऐसा करने वाला, तो दूसरा। फिर पूछेगा पहली जनजाति छत्तीसगढ़ को जिसको मिला, तो पहली जनजाति आप क्या लिख के आओगे, तो कमार लिख के आओगे, सेकंड फैक्ट। फिर पूछ देगा अरे भैया कौन से जिले का दिया गया है, ध्यान रखना धमतरी जिला। तो ये तीन एमसीक्यू इसमें बन सकता है और ऐसे में इस प्रकार से क्या कर सकते हैं, इसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब इसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट ध्यान रखना विश्व हाथी दिवस, तो हाथी की सुरक्षा के लिए संवेदना अभियान की क्या है शुरुआत की गई है। देखो आप लोग को पता होगा कि खास करना उत्तरी और मध्य, नॉर्दर्न और मिडिल छत्तीसगढ़ वाला एरिया आप देखो ना, तो यहाँ पर मानवों और हाथियों के बीच में बहुत संघर्ष होता है, ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट बहुत है। क्यों है? क्योंकि सीधा सा बात है, मानवों के द्वारा संसाधनों के दोहन के लिए जंगलों की कटाई हो रही है। हम लोग रिसोर्सेज के टैपिंग के लिए क्या कर रहे हैं, फॉरेस्ट को कट डाउन कर रहे हैं। अब चाहे पेड़ों का काम हो, और मूलतः जिसके कारण हम लोग करते हैं वो क्या है, तो वो बेसिकली है अपना खनिज दोहन। समझ में आया? किसके लिए? मिनरल्स के लिए। अब मिनरल्स जो है आप, आपको पता है नॉर्दर्न और मिडिल छत्तीसगढ़, मतलब मोटा मोटा सरगुजा संभाग की बात करूं, इवन बिलासपुर संभाग का भी बहुत सारा क्षेत्र, कोरबा वाला, रायगढ़ वाला, ये बहुत ज्यादा जंगल है यहाँ पर। समझ में आया कि नहीं आया? तो जिसके कारण अगर वहां से आपको खनिज निकालना है तो कई बार जंगलों में क्या करनी पड़ती है, कटाई। अब जंगलों में कौन रह रहा है, तो ऑलरेडी वहां पर हाथियों की अच्छी खासी जनसंख्या है, और आप जंगलों को काट दोगे तो हाथी क्या करेंगे, तो मानव बस्ती की तरफ आएंगे। तो हाथी पागल नहीं है, हाथी मानव बस्ती की तरफ नहीं आता, आपको समझना होगा। हाथी बेसिकली क्या करता है, खाने की तलाश करता है, और ये तो एक कोइंसिडेंस है कि खाना हमेशा कहाँ होगा, तो जहां मानव रहेंगे वहां बगल में खाना होगा। आप खेती कहाँ करेंगे, तो जहां आप रहते हैं वहीं बगल में करोगे, 200 किलोमीटर दूर जाके करोगे।
तो कॉमन सेंस की बात है, हमसे हाथियों कोई आकर्षण नहीं है। हाथियों को आकर्षण किससे है? खाने से। और खाना कहाँ मिलेगा? तो सामान्य तौर पर खेतों में या मानव बस्तियों के बगल में। तो जब मानव बस्तियों के बगल में हाथी आ जाएंगे, ह्यूमन सेटलमेंट्स के पास हाथी आ जाएंगे, और होगा क्या, कुल मिला के वहां आकर वो भोजन ग्रहण का प्रयास करेंगे, तो सीधा सी बात है मानव अपोज करेगा। आपके खेत में हाथी घुस जाएगा खाने के लिए, क्या करोगे? भगाने की कोशिश करोगे। और वही बात है, यहीं से ह्यूमन एलिफेंट के बीच में कंफ्लिक्ट चालू होता है। अब इसमें बेसिकली है क्या, हाथी तो जानवर है, हम तो इंसान है, तो हम तो हाथी के साथ कुछ भी कर दें, सीधा सा बात है ना, मानव तो कुछ भी कर सकता है, बम बना के फेंक सकता है, डंडा से मार सकता है, कुछ भी कर सकता है। तो इस कंडीशन में वन्य जीवों की सुरक्षा भी जरूरी है, तो हाथी की सुरक्षा भी जरूरी है। और इसीलिए क्या किया गया है, विश्व हाथी दिवस, जो कि कब था, 12 अगस्त 2023 के दिन एक नए प्रोग्राम का स्टार्ट किया गया है, नई प्रोग्राम स्टार्ट हुई है जिसका नाम है क्या, संवेदना अभियान। समझ में आया कि नहीं आया? और ये जो संवेदना अभियान है ना, बेसिकली हाथियों की सुरक्षा के लिए है, it is for the safety of elephants. समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है। और जगह जगह आप पढ़ोगे तो खबर में हमेशा आपको धर्म जयगढ़ धर्म जयगढ़ मिलेगा, तो ध्यान रखना, मूल रूप से आप मान लो कि ये शुरुआत जो है हो सकता है कि ये कहाँ से किया गया हो, रायगढ़ से, लेकिन लागू पूरे पूरे छत्तीसगढ़ में है। समझ में आया कि नहीं आया? तो संवेदना अभियान जो है ये क्या है, तो हाथियों की सुरक्षा के लिए। और स्वामी आत्मानंद स्कूल धर्मजयगढ़ में तो इवन क्या किया गया पता है, बच्चों को दी एलिफेंट विस्परर्स ये जो मूवी है ना, इसका स्क्रीनिंग भी किया गया, दिखाया गया, ताकि बच्चों के बीच में क्या है, जागरूकता है। समझ में आया? क्योंकि यही तो एज होता है ना बच्चों को जागरूक करने के लिए। ठीक, तो बेसिकली बात करोगे अगर मेंस की, थर्टी वर्ड्स में पूछ देगा भैया संवेदना अभियान, तब बताना पड़ेगा। एमसीक्यू की बात करोगे तो सीधा सीधा एमसीक्यू में भी पूछ सकता है, संवेदना अभियान का संबंध निम्न में से किससे है, चार स्टेटमेंट दिया रहेगा, एक को क्या करना रहेगा आपको टिक करना रहेगा। चलिए अब आगे आ जाते हैं, नेक्स्ट देखते हैं स्वतंत्रता दिवस, मतलब 15 अगस्त की बात हो रही, इंडिपेंडेंस डे। अब इसका जो मुख्य समारोह 2023 का Raipur में हुआ, यहां पर मुख्यमंत्री जी के द्वारा क्या किया गया, तो पुलिस अधिकारियों को उनकी उत्कृष्ट सेवा के लिए पुरस्कृत किया गया है। ठीक है, तो कुछ एग्जाम्पल्स अपन देख लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ के 7 अधिकारी को पुलिस वीरता पदक दिया गया, 11 अधिकारियों को भारतीय पुलिस पदक दिया गया, 2 अधिकारियों को गृह रक्षक एवं नागरिक सुरक्षा सराहनीय सेवा पदक और एक को राष्ट्रपति का विशिष्ट सेवा पदक जो है वो क्या किया गया है, दिया गया है। तो 7 अधिकारियों को पुलिस वीरता मेडल, उसके बाद फिर भारतीय पुलिस मेडल जो है 11 लोगों को, 2 अधिकारियों को गृह रक्षक एवं नागरिक सुरक्षा सराहनीय सेवा पदक और एक को राष्ट्रपति का विशिष्ट सेवा पदक जो है वो दिया गया है। तो इसको आप लोग ध्यान रख लेना, हो सकता है कि एमसीक्यू में पूछ दे। इसके अलावा कुछ नाम है, ठीक है, बहुत ज्यादा एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एमसीक्यूज में पूछता नहीं है, बट एक बार देख ले लेना, क्या पता पूछ ही दे करके। तो जिन अधिकारियों को वीरता पदक प्रदान किया गया उनमें रक्षित निरीक्षक श्री वैभव मिश्रा जी, पुलिस अधीक्षक डॉक्टर अभिषेक पल्लव जी, अब इनको कौन नहीं जानते, इनको सब जानते हैं, ठीक है। निरीक्षक श्री अश्विनी सिन्हा जी, निरीक्षक श्री यशवंत श्याम जी, सहायक उपनिरीक्षक श्री उसारू राम कोराम जी, निरीक्षक श्री उत्तम कुमार और सहायक प्लाटून कमांडर शहीद श्री कृष्णपाल सिंह कुशवाहा को क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है, ठीक है। एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से देखोगे तो ये पहला वाला सेक्शन इंपॉर्टेंट है, इसको एक बार देख लेना, हो सकता है कि पूछ ले। चलिए भाई नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या है। तो हम्म, देश में मत्स्य बीज उत्पादन में पांचवें और मत्स्य उत्पादन में छठवें स्थान पर है छत्तीसगढ़। तो ये सीधा सीधा एमसीक्यू बन जाएगा। क्या बन जाएगा ये? सीधा सीधा एमसीक्यू बन जाएगा। आपसे पूछ लेगा कि देश में मत्स्य बीज उत्पादन में छत्तीसगढ़ का कौन सा रैंक है? पांचवा। और मत्स्य उत्पादन में छत्तीसगढ़ का कौन सा रैंक है? छठवां। तो मत्स्य बीज पांचवा, मत्स्य उत्पादन छठवां, ये रैंक आपको पूछ लेगा, ध्यान आपको रखना है, ठीक है। तो आपको पता होगा, इसको लास्ट ईयर भी मैंने आपको बताया था। बेसिकली हो क्या रहा है, तो हमारे यहाँ पर जो मत्स्य पालन है इसको राज्य सरकार ने कृषि का दर्जा दे दिया है, जिसके कारण इनको क्या हो रहा है, जो ब्याज मुक्त ऋण है वो मिल रहा है और अन्य सुविधाएं प्राप्त हो रही हैं, जिसके कारण इनकी लागत मूल्य क्या है बहुत ज्यादा कम हो जा रही है और इनकी आमदनी जो है वो बढ़ रही है, इनकम बढ़ रहा है, एक्सपेंडिचर कम हो रहा है या इन्वेस्टमेंट कम हो गया इनका, ठीक है। प्रदेश में मछली पालन के लिए लगभग लगभग दो लाख हेक्टेयर से अधिक का जल क्षेत्र उपलब्ध है। अब देखो बहुत अच्छे से ध्यान रखना, ये current affairs का डेटा है। ये किसका डेटा है? Current affairs का। लेकिन अगर इकोनॉमिक सर्वे की बात करूं तो इकोनॉमिक सर्वे 2022-23 क्या कहता है? तो 2022-23 कहता है कि छत्तीसगढ़ में कुल जल क्षेत्र जो है 1.999 लाख हेक्टेयर है। क्या कहता है? 1.999 लाख हेक्टेयर, इतना छत्तीसगढ़ में कुल जल क्षेत्र है। फिर आगे ये कहता है जिसमें से 1.961 लाख हेक्टेयर मत्स्य पालन के लिए विकसित है। तो कुल बताता है इकोनॉमिक सर्वे 1.999 लाख हेक्टेयर है, मत्स्य उत्पादन के लिए कितना विकसित है? 1.961 लाख हेक्टेयर्स मत्स्य पालन के लिए, फिशरीज के लिए क्या है, विकसित है, डेवलप्ड है। और परसेंटेज के टर्म्स में यह है 98.09%। ये फैक्ट, अरे देखो काम, ये फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, पता है बार बार ये क्वेश्चन मैंने देखा है, एमसीक्यू के फॉर्म में पूछता है, छत्तीसगढ़ के कुल जल क्षेत्र का कितना परसेंट मत्स्य पालन के लिए विकसित है, डेवलप्ड है। आंसर क्या लेना इस बार 98.09%। ये एक बार प्री में भी आ चुका है, ये क्वेश्चन एक बार प्री में भी आ चुका है। तो one point triple nine lakh hectare economic survey के अनुसार छत्तीसगढ़ का कुल जल क्षेत्र है, जिसमें से 1.961 जो है मत्स्य पालन के लिए विकसित है। परसेंटेज के टर्म्स में कहूं तो कुल जल क्षेत्र का 98.09% मत्स्य पालन फिशरीज के लिए क्या है, हमारे यहाँ पर डेवलप्ड है, विकसित है। इस चीज को बहुत अच्छे से आप लोग क्या करना है, आप लोगों को ध्यान में रख लेना है, ठीक है। फिर से आप लोग को बता दूं भैया, ये क्वेश्चन आ चुका है, ये क्वेश्चन आ चुका है परसेंटेज के फॉर्म में, समझ में आया ना, क्लियर। अच्छा, नेक्स्ट चीज आपको क्या ध्यान रखना है, अगर इसमें से एकदम क्वेश्चन की बात करूं तो पहला एमसीक्यू मैं बता दिया हूं भैया, आपको पूछेगा कि कुल जल क्षेत्र में से कितना प्रतिशत मत्स्य पालन के लिए क्या है, विकसित है, डेवलप्ड है। This has to be your answer, ये आंसर होना चाहिए 98.09। Current affairs के डेटा भूल जा रहा हूं, इकोनॉमिक सर्वे ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कहो ना तो कृषि से संबंधित अगर कोई ऐसे आ गया, एग्रीकल्चर से रिलेटेड कोई ऐसे आ गया, तो अगर इस फैक्ट को आप इसमें लिख लोगे कि हमारे यहाँ पर मत्स्य पालन को भी कृषि दर्जा मिला है, जिसके कारण मत्स्य पालन करने वाले जो लोग हैं उनकी आमदनी में वृद्धि हुई है करके, तो ये फैक्ट भी आपके काम में आ जाएगा अगर आप ऐसे में इसको क्या कर लोगे, इंक्लूड कर लोगे तो। ठीक है भाई। अब इसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं। नेक्स्ट ये है स्वतंत्रता दिवस का मुख्य समारोह 2023। मुख्यमंत्री जी ने क्या किया है, उत्कृष्ट कार्यों के लिए 3 गौठानों को पुरस्कृत किया है। 3 गौठान जो है वो पुरस्कृत हुए हैं, प्राइज मिला है इनको। ठीक है भाई, देखते जाइए। पहला जो है राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट का ग्राम अमलीडी, आर ए याद रख लेना, राजनांदगांव अमलीडी। फिर दुर्ग का चंदखुरी, या Raipur वाला नहीं है जी, दुर्ग का Chandkhuri, R A Rajnandgaon Amlidi, D C Durg का चंदखुरी, और एस एच सारंगढ़ बिलाईगढ़ का ग्राम है क्या, हिर्री। अब यहां का जो गौठान है, यहां पर क्या किया गया है, इन तीनों गौठानों को सम्मानित किया गया है इनके उत्कृष्ट कार्यों के लिए। ठीक है, आपको पता होगा सुराजी गांव योजना जो है उसके अंतर्गत इन गौठानों को क्या किया जा रहा था, स्टैब्लिश किया जा रहा था। अब इन गौठानों में क्या हो रहा है, तो बहुत सारी एक्टिविटीज हो रही हैं स्व सहायता समूहों के माध्यम से। वर्मी कंपोस्ट बनाए जा रहे हैं, मत्स्य पालन किया जा रहा है, कुक्कुट पालन किया जा रहा है, सब्जी उत्पादन हो रहा है, ऐसी बहुत सारी आर्थिक गतिविधियां, इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो हैं संचालित की जा रही हैं। समझ में आया? और इसके लिए क्या किया गया है, तो गौठान के जो संचालन प्रबंधन है, गौठान समिति है, इनके माध्यम से इन कामों को किया जा रहा है। और ऐसे ही तीन गौठान कौन-कौन से आ रहे, राजनांदगांव का अमलीडीह, Durg का चंदखुरी और सारंगढ़ बिलाईगढ़ का हिर्री, इसको क्या किया गया है, सम्मानित किया गया है 15 अगस्त के दिन माननीय मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। क्लियर है? तो I hope इसको आप लोग क्या कर लेंगे, याद कर लेंगे। ठीक है, अगर क्वेश्चंस की बात करो तो एमसीक्यू के फॉर्म में पूछा जाएगा किसको सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो ध्यान रखना राजनांदगांव अमलीडीह, Durg चंदखुरी, सारंगढ़ बिलाईगढ़ हिर्री। ठीक है, कृषि से संबंधित ऐसे में भी आप इसको यूज कर सकते हो, लिख सकते हो। इवन आपको पता है कई बार तो आ, जो सीधा सीधा योजना रहता है उसके ऊपर भी ऐसे आया हुआ है, तो उसमें भी क्या कर सकते हो, इन फैक्ट्स को आप यूज कर सकते हो। चलिए भाई नेक्स्ट आ जाते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, जांजगीर चांपा डिस्ट्रिक्ट की बात है। जिला प्रशासन, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और यूनिसेफ इसके साथ मिलकर शुरुआत हुई एक नए कार्यक्रम की, एक नए प्रोग्राम की। नाम है क्या, युवोदय हसदेव के हीरो। क्या है, युवोदय हसदेव के हीरो इस कार्यक्रम का नाम है। ठीक है भाई, अब इस कार्यक्रम के माध्यम से क्या हो सकेगा, तो ध्यान रखना ये जो कार्यक्रम है युवोदय हसदेव के हीरो, इसके माध्यम से स्वयं सेवकों को सामुदायिक मानसिक स्वास्थ्य, कम्युनिटी मेंटल हेल्थ, किशोर किशोरियों का संपूर्ण स्वास्थ्य, समझ में आया कि नहीं आया, बॉयज गर्ल्स इनका कंप्लीट हेल्थ एवं विकास डेवलपमेंट, अभिभावक गार्जियंस जो हैं या पेरेंट्स हैं, इनका बच्चों की शिक्षा में सक्रिय भागीदारी और युवाओं का योगदान, इन क्षेत्रों में या इन क्षेत्रों को स्वयं सेवकों के माध्यम से क्या करना है और बेहतर करना है, और इसी के लिए लोगों को जागरूक करने की जरूरत है, और इसी के लिए क्या किया गया है, ये प्रोग्राम युवोदय हसदेव के हीरो को शुरू किया गया है। ठीक है, तो ये जो प्लेटफॉर्म है, ये जो मंच है, ये जो कार्यक्रम है, इसके माध्यम से स्वयंसेवकों को सामुदायिक मानसिक स्वास्थ्य, किशोर किशोरियों का संपूर्ण स्वास्थ्य एवं विकास, अभिभावकों का बच्चों की शिक्षा में सक्रिय भागीदारी एवं युवाओं का योगदान, ऐसे जो क्षेत्र हैं उसमें लोगों को जागरूक करने के लिए जिले में अपनी सेवा देने का अवसर मिलेगा। समझ में आया? तो ये जो स्वयं सेवक हैं इतनी प्रकार की सेवाएं देंगे डिस्ट्रिक्ट में ताकि लोग जागरूक हों। समझ में आया? अवेयरनेस बढ़े लोगों में इन सब चीजों के प्रति, और यही है आपका युवोदय हसदेव के हीरो कार्यक्रम। ठीक है, एमसीक्यू की बात अगर करो तो ध्यान रखना, पूछेगा कौन से डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट हुआ है तो जांजगीर चांपा, ये एमसीक्यू बन जाएगा। और मेंस में 30 वर्ड्स के लिए इस प्रोग्राम को रेडी रख लेना कि युवोदय हसदेव के हीरो ये जो कार्यक्रम है थर्टी वर्ड्स में इसको कि भाई ये क्या कार्यक्रम है करके। क्लियर है? ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। अब नेक्स्ट क्या है, छत्तीसगढ़ में अखाड़ों के संरक्षण और संवर्धन के लिए शुरू होगी बजरंगबली अखाड़ा प्रोत्साहन योजना। तो बहुत बढ़िया सी बात है, ये तो सीधा सीधा आप इसको पढ़ने के बाद ही समझ गए होंगे कि यहाँ पर रेसलिंग को हम लोग को क्या करना है, प्रमोट करना है, और इसी के लिए क्या करना है, तो अखाड़ों के संरक्षण कंजर्वेशन की जरूरत है, जिसके लिए बजरंगबली अखाड़ा प्रोत्साहन योजना जो है यह शुरू की जाएगी। ठीक है, इसके अलावा Raipur में राज्य स्तरीय कुश्ती अकादमी भी क्या होगी, खुलेगी। स्टेट लेवल का रेसलिंग अकेडमी कहां पर खुलेगा, Raipur. क्लियर है? तो इतना ही इंपॉर्टेंट है, इससे ज्यादा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये नहीं है। एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एमसीक्यू के फॉर्म में पूछा जा सकता है, ध्यान रखना कि स्टेट लेवल का जो रेसलिंग एकेडमी है छत्तीसगढ़ में कहां पर खुलेगा, तो आंसर क्या आना चाहिए आपका, Raipur आना चाहिए। ठीक है भाई, इसके अलावा 20 अगस्त सद्भावना दिवस, जो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न स्वर्गीय श्री राजीव गांधी जी की जयंती थी, इस दिन मुख्यमंत्री जी ने क्या किया है, तो 13 नए अनुविभाग सब डिविजन्स और 18 नई तहसीलों का वर्चुअल क्या किया है इन्होंने, शुभारंभ किया है। छत्तीसगढ़ राज्य में अब राजस्व अनुविभाग 122 हो जाएंगे और तहसील कितने हो जाएंगे, 250। ठीक है, तो याद रखना राज्य हमारा एक है जो कि 5 संभागों में बटा है, जो कि 33 जिलों में बटे हैं, और इन 33 जिलों में नीचे अगर राजस्व प्रशासन को देखो तो अब 122, 122 क्या हो गए, अनुविभाग हो गए, जिसके अंदर अब 250 क्या है, तहसील है। समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है? तो अनुविभाग को इंग्लिश में क्या कहते हैं, सब डिवीजन। आप लोग बोलते हो ना एसडीएम बनेंगे, एसडीएम राजस्व अनुविभाग में ही बैठते हैं एसडीएम, सब डिवीजन तो सब डिविजनल ऑफिसर, और हिंदी में पढ़ोगे तो क्या लिखा रहता है, अनुविभागीय दंडाधिकारी। तो ये सब डिवीजन है और कुछ नहीं है, समझ में आया? और 250 तहसील, तो ध्यान रखना राज्य एक है, संभाग 5 हो गए, जिलों की संख्या 33 है। इसके अंतर्गत अब कितने अनुविभाग हैं, सब डिवीजन है 122 और 250 तहसील। क्लियर? तो ये प्रशासनिक संरचना को आप ध्यान रखना, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। फाइनली अगस्त के लास्ट टॉपिक पे आ जाते हैं अपन। वो क्या है कि इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय को राष्ट्रीय e governance, national e governance award 2023 gold या स्वर्ण पुरस्कार मिला है। ठीक है, तो ध्यान रखना इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित एक एप्लीकेशन डेवलप किया जिसका नाम था क्या, क्रॉप डॉक्टर, और इसी से प्रमोट होने लगी क्या, स्मार्ट खेती। लगभग प्रदेश के 8 लाख किसानों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया और इस एप्लीकेशन से जुड़े हैं, और इसीलिए इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय को राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार 2023 स्वर्ण मिला है। समझ में आया? ध्यान में रखना। अब ये जो एप्लीकेशन है इसके माध्यम से क्या हो रहा है पता है? तो 36 प्रकार की फसलों के रोगों की पहचान की जाती है, ठीक है। इसके अलावा हानिकारक कीटों की पहचान की जाती है, मौसम की जानकारी मिल जाती है, कृषि यंत्र एग्रीकल्चरल टूल्स को किराए पर देने की भी सुविधा है और किसानों को ऑनलाइन मार्केटिंग प्लेटफॉर्म की सुविधा आसानी से उपलब्ध हो जाती है। समझ में आया कि नहीं आया? और इसी के लिए क्या किया गया है तो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय को ये अवार्ड मिला है। समझे कि नहीं समझे? डन। इसके कारण स्मार्ट एग्रीकल्चर कृषि को क्या मिलेगा? बढ़ावा मिलेगा। डन। तो मेरे हिसाब से इसको आप लोग समझ गए होंगे, बहुत ज्यादा इजी है, कुछ भी नहीं है। इन्होंने एक एप्लीकेशन डेवलप किया क्रॉप डॉक्टर 2.0, लगभग 8 लाख किसानों ने इसको डाउनलोड किया, इससे जुड़े हुए हैं, जिसके कारण स्मार्ट खेती हो रही है। 36 प्रकार की सुविधाएं जो है इनको क्या है प्राप्त हो जाती है और इसी कारण इनको ये अवार्ड मिला है। ठीक, अगर बात करिए क्वेश्चन की तो एमसीक्यू के रूप में आपको पूछ देगा कि निम्न में से किसी राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार 2023 स्वर्ण मिला है, तो ध्यान रखना इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय। फिर पूछ देगा किस लिए मिला है, तो क्रॉप डॉक्टर 2.0 ऐप के लिए। 30 वर्ड्स में पेपर नंबर 4 में टेक्नोलॉजी वाले सेक्शन से आपको पूछ देगा क्रॉप डॉक्टर ऐप 2.0 जो है ना, इसको 30 वर्ड्स में बताओ भैया ये क्या है करके, तो बताना कौन डेवलप किया है, किसानों को क्या फायदा हो रहा है, कितने प्रकार की सुविधाएं इससे क्या है प्राप्त हो सकेंगी। डन। तो आई होप इतना सारा जो सेक्शन है पूरा पूरा आपको प्रॉपर्ली समझ में आ गया होगा। और अपन अब क्या करते हैं तो सीधा क्वेश्चंस पर आ जाते हैं और इस वीडियो को इन क्वेश्चंस के साथ एंड करते हैं और इन क्वेश्चंस का आंसर मैं आपको अपने अगले वीडियो में बताऊंगा। तो पहला क्या है, पर्यावास अधिकार प्रदान करने वाला छत्तीसगढ़ देश में कौन सा राज्य है? चिल्ला चिल्ला के इसके बारे में डिस्कशन किए हैं, आपको ध्यान में होना चाहिए। फिर विश्व हाथी दिवस के अवसर पर छत्तीसगढ़ में हाथियों की सुरक्षा के लिए कौन सा अभियान शुरू किया गया, तो आपको ध्यान होना चाहिए ये भी। थर्ड क्वेश्चन, ज्ञानेश्वरी यादव जिन्हें हाल ही में एएसआई के पद पर नियुक्त किया गया है वो किस खेल से संबंधित हैं? ठीक है। फोर्थ है मिशन इंद्रधनुष 5.0 के बारे में क्या असत्य है, ये भी आपको ध्यान होना चाहिए। और फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, मत्स्य उत्पादन में छत्तीसगढ़ का कौन सा रैंक है। फाइनली युवोदय हसदेव के हीरो कार्यक्रम कौन से जिलों से, कौन से जिले से क्या है संचालित किया जा रहा है। डन। तो यहां पर इस वीडियो को हम लोग क्या कर देते हैं, एंड कर देते हैं, खत्म कर देते हैं। अब अगले वीडियो के साथ, मतलब सितंबर 1 से लेके 15 तारीख का जो current affairs है उसको लेकर मैं 16-17 के आसपास सितंबर में आप सभी के सामने हाजिर हो जाऊंगा। चलिए, तो मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.